जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। तो दोस्तों, इस वक्त की बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, यानी आज का बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है Bihar shikshak niyojan को लेकर। आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर बड़ी राहत मुख्यमंत्री ने जो है शिक्षा विभाग को निर्देश दे दिया गया है। और जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने भी सुना होगा और आप लोगों ने भी देखा होगा, जो कि प्रधान सचिव है, कल ही मैंने इसका जानकारी दिया था कि ट्वीट कर कर ये जानकारी जो है दी है प्रधान सचिव ने, और कहा है कि जल्द ही जो है काउंसलिंग की तिथि यहाँ पर जारी होगी। यहाँ पर देख पा रहे होंगे। साथ में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि न्यूज़ 18 के एंकर हैं, उसने भी ये जानकारी जो है ट्वीट कर कर दी है। यहाँ पर देख सकते हैं प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह का बड़ा बयान कि चौरानवे हज़ार पदों पर जल्द होगी शिक्षक बहाली और एक इकतीस जनवरी तक जारी होगा ओपन कैंप का शेड्यूल। काउंसलिंग के दिन ही अभ्यर्थियों का जो सर्टिफिकेट है वो जो है सीज कर लिया जाएगा, यानी जब्त कर लिया जाएगा, ताकि आप दूसरे नियोजन इकाई में सर्टिफिकेट को किया जाएगा वेब पोर्टल पर अपलोड। यहाँ पर देख सकते हैं एक बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल के आई है दोस्तों। तो इस खबर को, पूरी खबर को देखेंगे। साथ में यहाँ पर देख पा रहे होंगे सबसे पहले जो है सिक्स टू एट का होगा, उसके बाद वन टू फाइव का होगा। निदेशक ने अभ्यर्थियों को ये दिया है भरोसा कि चुनाव से पहले जो ये लंबित है वो प्रक्रिया पूरी की जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं आज का ये लेटेस्ट और ब्रेकिंग न्यूज़ है, और ये न्यूज़ जो है आज का फ्रंट पेज में ही दिया हुआ है प्रभात खबर का। ये देख सकते हैं बड़ी राहत मिली है उन शिक्षकों को जो डेढ़ साल से कहीं ना कहीं जो है प्रयासरत हैं और संघर्षरत हैं, और अभी जो है इन बीच ठंडों में जो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, जो उनके लिए एक बड़ी राहत यहाँ पर मिल मिल सकती है। जब तक दोस्तों ऑफिशियल लेटर जारी नहीं कर देती है, अभ्यर्थियों का कहना है कि हम जो है अपनी मांग के लिए डटे रहेंगे। लेकिन यहाँ पर मुख्यमंत्री ने जो है अब आदेश दे दिया है कि अब यहाँ पर जो ये लंबित है चौरानवे हज़ार जो प्राइमरी टीचर का लंबित है डेढ़ साल से, वो बहाली जो है जल्द से जल्द पूरा किया जाए। इसको लेकर जो है शिक्षा विभाग को जो है दिशा निर्देश दे दिया है, और इसकी जानकारी जो है शिक्षा विभाग के जो प्रधान सचिव है संजय कुमार ने ये जानकारी जो है ट्वीट के माध्यम से यहाँ पर दिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर पूरी खबर को देखेंगे, लिखा है कि राज्य में नब्बे हज़ार सात सात सौ से अधिक प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय में नियोजन की प्रक्रिया फिर से शुरू होने जा रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शिक्षा विभाग को इस संबंध में जो है जरूरी दिशा निर्देश दिए हैं। शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने यह जानकारी अपने ऑफिशियल Twitter के जरिए दी है।
प्रधान सचिव ने ट्वीट कर लिखा है कि सीएम के नियोजन प्रक्रिया को पारदर्शिता एवं पूर्ण ढंग से पूरा कराने को लेकर कहा है। जानकारी के मुताबिक जल्द ही काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी करने के लिए शेड्यूल जारी की जाएगी। आगे यहाँ पर कहना है कि उल्लेखनीय है कि काउंसलिंग की प्रक्रिया पिछले कुछ माह से रुकी हुई थी। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, सीटेट दिसंबर केस का जजमेंट आना था, उसका जजमेंट जो है आ गया है और कोर्ट का भी ऑर्डर है कि इस नियोजन को जो है जल्द से जल्द पूरा किया जाए, शिक्षकों को जल्द से जल्द नियुक्ति किया जाए। यहाँ पर देख सकते हैं, उल्लेखनीय है कि प्रक्रिया की पिछले कुछ माह से रुकी हुई थी। प्रधान सचिव संजय कुमार ने बताया कि शिक्षा विभाग जल्द ही काउंसलिंग के लिए जो है नियोजन शेड्यूल जारी करेगा। यहाँ पर देख सकते हैं, आगे कहना है कि विभाग नियोजन प्रक्रिया पूरी करने को लेकर प्रतिबंध है और विभाग भी इसे बहुत जो है प्रतिबंध है इस नियोजन को पूरा करने को लेकर। लेकिन जो है कुछ फर्जीवाड़े मामले आए हुए हैं, जैसा कि आपको आए दिन देखने को मिलता है। नियोजित शिक्षकों का जो एक डेढ़ लाख जो है फोल्डर जो है गायब है, उस पर जो है जाँच चल रहा है। लेकिन दोस्तों ये जो नियोजन प्रक्रिया हो रही है, इसमें भी बहुत सारे ऐसे फर्जी अभ्यर्थी हैं जो आपको हर एक नियोजन इकाई में देखने को मिलता है। तो शिक्षा विभाग भी जो है इस पर नया ऐप्स डेवलप कर रहा है, जिसमें सभी आपका प्रमाण पत्र जो है अपलोड करना होगा, यानी जितने भी आपके शैक्षणिक प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र हैं उसे आपको अपलोड करना पड़ेगा, ताकि जो भी कैंडिडेट हैं उसको सही कैंडिडेट को यहाँ पर हो पाए। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर कि विभाग नियोजन प्रक्रिया पूरी करने को लेकर प्रतिबंध है और करीब नब्बे फीसदी नियोजन इकाई मेरिट सूची जो है जारी कर दी है। चूँकि लिहाजा काउंसलिंग प्रक्रिया के जरिए नियोजन पत्र बांटने की कवायद पूरी की जानी है। बता दें कि प्राथमिक शिक्षकों का नियोजन करीब डेढ़ साल से लटका हुआ था। फिलहाल जानकारी के मुताबिक अगले हफ्ते काउंसलिंग जो है शेड्यूल जारी हो सकता है। काउंसलिंग की प्रक्रिया कराने के लेकर अभ्यर्थी आंदोलन पर है। और जैसा कि दोस्तों आज जो है बारहवां दिन है, अगर आज भी आज भी जो है लोग कंटिन्यू रखेंगे और उनका कहना है कि जब तक हमारी जो है ओपन कैंप का जो है लिखित ऑर्डर नहीं आ जाता, यानी लिखित लेटर जारी नहीं हो जाता, हम अपनी जो है मांग के लिए यहीं पर धरना जो है जारी रखेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं जल्द काउंसलिंग की प्रक्रिया जो है जारी होगी और यहाँ पर करीब डेढ़ साल से लटका हुआ था प्राथमिक शिक्षक नियोजन और सी सीएम ने नियोजन प्रक्रिया पारदर्शिता को पूरा करने का ये जो है निर्देश दिया है। साथ में दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तमाम जो है यहाँ पर देख सकते हैं जो कि न्यूज़ सुजीत झा जो कि न्यूज़ एटीन के एंकर है, उसने भी ये जानकारी जो है ट्वीट कर कर दी है कि इकतीस जनवरी तक जो है ओपन कैंप का शेड्यूल जो है जारी होगा और सर्टिफिकेट जो है पहले आपको वेब पोर्टल पर अपलोड करना होगा, यानी जितने भी कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट होंगे, जितने भी कैंडिडेट इसमें भाग लेंगे, उसका जो सर्टिफिकेट है पहले जो है जो ऐप्स डेवलप किया जा रहा है उस ऐप्स के ज़रिए जो है आपको देखने को मिलेगा। और वो जो है लिंक हो सकता है कि एनआईसी की वेबसाइट पर जो है आपको देखने को मिल सकता है या एक नया ऐप देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर सबसे पहले जो होगा वो सिक्स टू एट का नियोजन होगा और उसके बाद जो है वन टू फाइव का नियोजन होगा। निदेशक ने ये भरोसा दिया है कि पंचायत चुनाव से पहले प्रक्रिया पूरी करने की लक्ष्य है और शिक्षा विभाग भी जो है इस पर तत्पर है। यहाँ पर देख सकते हैं ये सारा जो अपडेट आ रहा है ये जो है करंट अपडेट है दोस्तों। तो वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये प्रधान सचिव ने भी ये कहा है यहाँ पर कि 25 दिनों में सभी को जो है पात्र, जो भी पात्र शिक्षक हैं उसको जो है नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं बिहार में प्रा प्राथमिक शिक्षक नियोजन को लेकर सरकार ने हरी झंडी दे दी है। उन्होंने लगभग चौरानवे हज़ार पदों का रास्ता साफ हो गया है। बताया गया है कि अगले दो दिन में कैंप के जरिए काउंसलिंग की तिथि जारी की जाएगी। सरकार के तरफ से कहा गया है कि अगले 25 दिन में सभी पात्र शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। मामले में शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने बताया कि नियुक्ति प्रक्रिया में पूरी पारदर्शिता बरतने की व्यवस्था की जा रही है और प्रधान सचिव ने बताया कि बहाली में फर्जीवाड़ा ना हो, उसे फुल प्रूफ बनाने के लिए सरकार ने अब वेब पोर्टल तैयार किया है और इस अभिया इस पर अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के साथ अपने दस्तावेज भी जो है पोर्टल पर अपलोड करना होगा, जिसे विभाग ऑनलाइन क्रॉस चेक करेगा, तब जाकर अभ्यर्थियों का ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा। अधिकारी के माने तो काउंसलिंग की तिथि को लेकर ज्वाइनिंग लेटर तक जो है 20 से 25 दिन का व्यक्त लगेगा। यहाँ पर देख सकते हैं, यानी 20 से 25 दिन जो है, यानी जैसे काउंसलिंग लेटर जारी होगा उसके बाद आपको 20 से 25 दिन लगेगा। काउंसलिंग से लेकर नियुक्ति जो है अधिकतम जो है 20 से 25 दिन में आपका लगेगा। पिछले ढाई साल से चौरानवे हज़ार पदों पर चल रही प्राइमरी आखिर जो ठप हो गई थी, जिसके बाद राज्य सरकार के अभ्यर्थी ने आंदोलन कर शुरू किया था। पिछले दस दिनों में सभी गर्दनी बाग इस ठंड में भी जो है धरना दे रहे हैं। और जैसा कि दोस्तों अभी भी जो है कंटिन्यू जो है यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि ये न्यूज नेशन यहाँ पर देख सकते हैं डेली हंट न्यूज़ की तरफ़ से ये अपडेट आया है और आज का ये करंट अपडेट है। तो इस अपडेट में दोस्तों फ़िलहाल इतना ही और आज हो सकता है कि शिक्षा विभाग की तरफ़ से जो है काउंसलिंग का शेड्यूल लेटर जारी हो सकता है, जैसा अपडेट आ रहा है। तो इस अपडेट में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।